आज हम बनाएंगे काले चने का चोखान तो देखिए हमने 200 ग्राम काले चने को 4-5 घंटे के लिए पाले में भिगोकर छोड़ दिया था और हमने उसे फील कुकड में 1 सीटी लगा लिया है देखिए हमने इस तरह से चने को ठका लिया है कुकड में 1 सीटी लगा कर तो और हमन कोने देखीये 4 हडी मिर्च ले लिये है और 7 सेयाब लासून की कली को कुल ले रहाइक काले चने का चोखा ले हाती अस्टायल में बनाएगे, got a जने के चोखे को सिल्वट्टे पार पीषेंगे, शिल्वट्टे पर पीस कर हम काले चने का चोखा बनाएंगे तो चलिए हम काले चने का चोखा बनाना शुरू करते हैं शिल्वट्टा ले लिया है शिल्वट्टे को अच्छे से धोलेंगे देखिए अक्षे से सिल्वट्टे को धोले ना है और थूड़े फानी को हटा देना है थोड़े थोड़े काले चने को सिल्वट्टे पड़ इस तरह से रखेंगे और लासुन और हरी मिर्च को भी इस तरह से रखेंगे पार्ले चने का चोखा सिल्वट्टे पड़ बनाएंगे तो बहुत ही तेश्टी बन कर तयार हमें एक दम इसे बारिग नहीं पीछना है तो चलिए हम इसे पीछने है देखिए इस तरह से हम पीछलेंगे पाकी के चने भी इस तरह से रख लेंगे इस तरह से हम चोखा को अच्छे से पीछ लेते हैं, देखिए हमने चोख्य को पीछ कर तयार कर दिया है, अब हम इसमें खोड़ी सी नमक डालेगे, चना को वालतर समय भी थोड़ा सा नमक डाला था, आप नमक टेस्ट के खवर्डी कम याजादा कर सकते हैं, चलिए हम नमक को डाल देते हैं, एक चम करते हैं, और टेस्टी भी लगता है खाने में, इसे आप बच्चों को भी बना कर खिला सकते हैं, आप इसे सालों भर कभी भी बना कर किसी भी दिन खा सकते हैं, चलिए हम इसे अच्छे से मिला लेते हैं, अच्छे से मिला लिया है, अब ए बनकर तयार हो चुका है, आप च अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सेयर कर दिजिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिजिए